दोस्तों, इन दिनों लगातार सोशल मीडिया और न्यूज़ हेडलाइंस में nipah virus के बारे में बताया जा रहा है। तो चलिए आज के इस वीडियो में जानेंगे nipah virus की असली सच्चाई।
Nipah virus का कहर केरल में बढ़ता जा रहा है।
चल रही है केरल में nipah virus का खतरा और बढ़ता चला जा रहा है। nipah virus से दो
Kerala Health Department has sounded a health alert in uh, Kozhikode district after two unnatural.
दोस्तों, केरल के कोझिकोड जिले में nipah virus का छठा केस मिलने के बाद स्कूल और कोचिंग सेंटर्स को बंद करने का आदेश दिया गया है। वहीं दूसरी ओर nipah virus से संक्रमित लोगों के कॉन्टैक्ट में आने वाले की संख्या 1008 पहुंच गई है। केरल के स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने बताया कि इन 1008 में से 327 मरीज खुद स्वास्थ्यकर्मी शामिल हैं। कोझिकोड जिले के बाहर 29 लोग इस वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि यह संख्या और भी बढ़ सकता है। 30 अगस्त को पहला और 11 सितंबर को दूसरी मौत nipah virus की वजह से हुई थी। Indian Council of Medical Research यानी कि आईसीएमआर ने बताया कि nipah virus में मृत्यु दर 40 से 70 परसेंट है। यह कोरोना वायरस में होने वाली मृत्यु दर की संख्या से कहीं अधिक है, जबकि कोरोना वायरस में मृत्यु दर की संख्या 2 से 3 परसेंट रही है। आईसीएमआर ने बताया कि केरल में nipah virus फैलने का कोई साफ वजह नहीं है, लेकिन अधिक मृत्यु दर को देखते हुए आईसीएमआर ने सावधानी बरतने की अपील की है, जैसे कि मास्क पहनना या चमगादड़ के संपर्क में आने वाले कच्चे भोजन से दूर रहना। क्या है nipah virus के लक्षण? दोस्तों, nipah virus से संक्रमित लोगों को तेज बुखार हो सकता है, उनके दिमाग में सूजन भी हो सकता है, तेज सिर दर्द, सांस लेने में परेशानी, गला खराब हो सकता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को दस्त, उल्टी या कमजोरी का लक्षण दिखाई दे तो वह व्यक्ति nipah virus के लिए टेस्ट करवा सकता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि यह वायरस जानवर से इंसानों में फैलता है और इंसान से इंसानों में भी फैलता है। क्या है nipah virus से बचने का तरीका? दोस्तों, आपको बता दूं कि nipah virus का अभी तक कोई इलाज नहीं आया है, ना ही कोई वैक्सीन बन पाई है। जिस प्रकार हमने कोरोना काल में सावधानियां बरती थी, उसी सावधानी को nipah virus में भी बरतनी है। इसके अलावा ज़मीन या पेड़ से गिरे किसी भी फल को बिना धोए नहीं खाएं। इसके अलावा जूठा खाने से बचना होगा। Nipah virus जानवरों से इंसान में फैलता है। इसके अलावा इंसान से इंसानों में भी फैलता है। इस कारण चमगादड़ सुअर चमगादड़ सुअर से संक्रमित लोगों से दूरी बनाकर रखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग अपडेट के साथ।